हलो फ्रेंद्स नमस्ते दोस्तों मैंने यह लटकन यह टसस बनाई है जो मैंने लहंगे पर लगाने के लिए बनाई है इसमें सब चीजों का यूज जो किया है मैंने वो जो मेरे पास घर में पड़ी थी उनिका किया है तो आज मैं आपको बताती हूँ कि यह कैसे बनानी है चोटे चोटे से कपड़े जो हमारे साइडों में लटकन के लिए हमने द्यार की और यह नेट आप इसमें कोई भी यूज़ कर सकते हैं मैंने यह फ्लावर नेट ली है तो मैं आपको बताती हूं हमें सबसे पहले क्या करना है फ्रेंड समय सबसे पहले इसकी उल्टी साइड म हमें इसकी पूरी स्टीचिंग करनी है यह दोनों को कलटके हमें और यह पूरी स्टीचिंग यहां से लेके कंप्लीटल\'i sheeaking ना है तो मैं आपको यह करके बताती है यह देखिए हमने स्क्वार कप्ड़े की स्टीचिंग कर ली है और थोड़ा सा इसका मुः खुला छोड़ाया इसको अब हम सीधा कर लेंगे किसी तीखी चीज से हम इसके कॉर्नर भी निकालेंगे आप इसको फिल कॉर्टन से भी कर सकते हैं रफ कपड़े से भी कर सकते हैं जिससे आपकी सुईदा हो आप इसको फिल कर सकते हैं कि यह दिखी ठोटा सा कॉशन तयार है अब हम इसको फिल कर देंगे इसको फिल करके हम इसका जो आमने थोड़ा से स्टिचिंग इसका छोड़ा था सिलाई छोड़ी थी उसको भी हम बंद कर देंगे यहां पर हम सिलाई बार देंगे इसी तरीके से हम यह और यह कॉशन भी हमारे तयार कर लेते हैं मैं तयार करके आपको यह दिखाती हूं यह देखिए हमारे कॉशन रड़ी हैं अब हम इनको आटेज करेंगे सुई और थागे से मैं आपको बताती हैं इस तरीके से हम इनको आपस में अपेज कर देंगे यह देखिए यह हमारा कॉशन तयार है मैंने पांच इसके लगा दी है नेक्स्ट हमें क्या करना है यह जो मैंने नेट फैब्रिक लिया है उसको डबल फॉल्ड करना है और उसके साथ में ऐसे ऐसे हमें थोड़ा स्टीच करते जाना है थागे सुई धागे के साथ में यह जड़िगा है यह हमें थागे है यह जड़का है यह दो गण। यहज़ है है यह जड़का है यह प। झाल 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 तरीके से हमेश में से निकाल लेंगे इसको ऐसे जिपोड करके यह हमारी नेट की तयार है यह देखिए इस तरीके से हमेश में इतना यह दालेंगे फिर एक पे मोती डालेंगे यह देखिए और हम अपने सेकेंड कोशन पर इस तरीके से इसको अटेज कर देंगे यह थोड़ा से हमें अच्छे पक्की से अटेज करना है और बाद में हम इसको मोती में से ही अंदर से निकाल के नेट फैबरिक पर वापस लेंगे क्याकि जो हम नॉट लगाएं वो सामने शो नहीं करें यह देखिए फ्रेंड्स मैंने इसके भी पूरी ट्रसस लगा के तयार कर दिया है अब हम इस दोनों को आपस में अटेज कर देंगे और उसके बाद में इस तरह के यह स्टॉन है इन स्टॉन से इनको फैबरिकोल की हेल्प से सबको चिपका दुनी और इसका लुप बिल्कुल फिर उसके बाद में हमारे जो सेकिंड तरसस जो मैंने पहले रैडिक की रही थी बिल्कुल सेम वही लुग आएगा तो फ्रेंट्स किस पसंद आए तो लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलें